प्रिबेंशन इस बेटर देन क्योर दुर्गटना से साथ दानी वली दोस्तों जैसे कि आज हम सब जानते हैं कि इस करोना के चलते चारों तरफ अपरा तप्री का महल अस्पतालों में नाइने लगी हैं लोग मर रहे हैं और यहां पर ऑक्सियन की सप्लाई का बहुत बड़ा दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि क्या करें कि आप अपने घर पर बैठके यह आप क्या सपस कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको अक्सियन की सप्लाई है जब तक उसको कोई और क्या करें कि वह अपनी ऑक्सियन का लेवल मेंटेन रखें और अपने लंग्स की की कपैसिती बढ़िया होगी आपका रेस्परेशन बढ़िया होगा पर आपका जो ऑक्सियन के लेवल मेंटेन रहेगा और साथ में अगर कोई व्यक्ति जिसको जरूरत है जब उसको अगर आभी तेरपी देंगे तो उसकी घर बैठे लंग की कपैसिटी वारा नोसा दोस्तों आए जानते हैं इन तीन तक्निक को इस वीडियो के अंदर लेट वारेख व्यक्ति जो करेंगे अगर आप सोचते हैं कि हो सकता है अगर आ नंबर आप करना हो हो सकता मुझे इसकी जरूरत पड़े दोस्तों घर बेते इमीजेटली इन तीनों टेक्निक्स को करना शुरू कर दीजिए माशा करता हूं कि अगर आप इसको तरीके से करेंगे तो आपको किसी अस्पतायल में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी सबसे पहले टक्निक दोस्तों आपने क्या करना है हमारे गक्यों हात है हमारे फैसी यह एक्डियूप्यूबेशियंक प्रेटिसल चाइरिस बेडिसीन की अकॉर्डिक यह लंग्स की उंगलिया है अब आपने क्या कर रहे हैं अपने कोई आयल लेके आप इसको मसाज और इन द इसको जब मसाज करेंगे इची तरीके से दो-दो मिनट के लिए तो आप देखेंगे कि आपकी लंग्स की पावर इससे दीरे-दीरे बढ़नी शुरू हो जाएगी यानि कि आपके सारे पॉइंट इससे अक्टिवेट हो जाएगे तो इसलों दोसों दोनों मिन्यों की लास द सब्सक्राइब हमारी बॉड़ी में काई काफी मरवा पॉइंट सब्सक्राइब बहुत ही जादा महत्रफूर पॉइंट है वह अनी और उद्वी मरवा कहां पर आते हैं देखिए इसकी लोकेशन दोस्तों अपने बाजियों को जो आप ऐसे उठाते हैं तो आप ऐसे कर ले और दूसरा थम आपका नीचे रहेगा ऐसे पोल्ड करेंगे और यहां पर आप करें और बाकि सारी यह आप नीचे रगए और ऐसे आपने हाथ सीधा करके इसको दबाना वान दो प्री पोर पाइब 6 7 8 9 10 यह आपने कम से कम 20 वार से दबाना दीरे दीरे एक दो ऐसे करें दोसरे जब आपने बीस वार सको दबाजे उसके बाद इसके जहाए खता होता आपका पोर्ट फिंगर इसके बाद पूंट आपके लंस का यहां पर आपने दूसरी उंगली से साथी उंगला नीचे र साथ 8 9 10 ऐसे आपने 20 बार ये भी करना है यह आपने एक बार इस पर किया ऐसे आपने दोस्तों दूसरे दूसरे हाथ में भी करना है सेम इसको ऐसे फोल करके है वान टू प्री पॉर पाइव सिक्स सेवन एट नाइट टें लेवन ट्वल थर्टीन पॉर्टीन फिप्टीन और जो आपने खता हुआ है वहीं से आपने दूसरे उंगली फोर फिंगर लेनी है पर ऐसे आपने दवाना शुरू करता है एक दो हाथ पिरकुल सीधा रहे लगाता इसको करते हैं तो आप को प्रॉब्लम नंग्स की बिल्कुल नहीं होने वाले आप इम्म्यूनिटी बढ़ेगी और दूसरा अगर आप क्या अस्तव अब्रती है किसी को प्रॉब्लम हो रही है सैटुरेशन डाउन जा रहा है तो आप पोशिच कीजिए कि इसके य बढ़ेगी आपकी इम्म्यूनिटी बढ़ेगी यह था दूसरा प्रॉब्लम जिसको कहते हैं अनी और अब करते हैं दोस्तों लास इस जो प्रॉइंट के लिए पॉइंट है जो आपने इसको एक्टिवेट करना है तो दोस्तों जिसे हमारे हाथ हाथों की जो लास्ट ऐसे हैं यह यहां से लेकर यह पॉइंट हैं ऐसी चाहिस आपके इंदर यह जो यह से लेकर जो पॉइंट है यह दोनों अमारे का पॉइंट है इससे देखी नंग के क्रोड में आपने क्या कर रहा है कि आपने क्या रानाया एक यासे ठे flies्म सरे भी ज़ूदी तो कह दिया चांद दूसराश करेंगेगोषी दिशोग्तर कि नटीह इस प्रकार से आपने दो क्लास्टर मैंगरे फिर आप इस पॉइंड पर ऐसे करके लगा ने एक एक है ऐसे अजोस्थ को लगा देगा छार से आठ गणे बिलगाँ और इसे प्रकार से हाथ मेल लगाने इसको ऐसे आपने साथ में लगा रहे हैं तो यह आप चार साथ गंटे के यह आपकी जो लंग सीक पैसी को बढ़ाएगा उसकी एनर्जी को बनाएगा और आपकी बुमिनिटी को बूस करेगा दोस्तों यह तरी तरी कि अगर आपके पास कोई ऐसा क्लस्टर में नहीं है तो आप चि इसके लावा अगर भी नहीं है तो आप जीमी से अगर आवा जीमी तो ठीक है अधर्वाइस एक नॉमल पैंसिल पैंसे आप इसको कम से कम दो मिनट के लिए ऐसे दबाते रहें यह यह अगर आप जो पेशेंट आ उसके उपर वे ऐसे करें किसी पैंसिल से इसको लगा पर क करने से हम देखते हैं कि हमारे लंग्स बिल्कुर ठीक हो जाती है और हमारे रेस्परेशन बेटर हो जाती है और हम हमारी बनते दोस्तों यह जो इसको जरूर कीजेगा महाश्य करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आया जासाल लोगो इसको शेर कीजिए जिसको इसकी दबाने क्योंकि अभी और भी तीन-चार वीडियो में बनाने वालों लगातार जिसमें मैं बताऊंगा आपको कौन से ब्रीधिंग प्राणा हम आपने करने और अगर लंग्स की प्रोब्लम ना है इसके लिए पहले से आपने क्यार्य करनी है उन सारी वीडियो को आप with this, I wanna thank you and please take care of yourself and take care of your family and have a safe day Take care Bye Bye